प्यारे खोजियों, आप सबको शुभेच्छा। Happy Thoughts, Happy Thoughts यानी आनंद विचार। आनंद विचार जिनसे हम आत्मा साक्षात्कार की तरफ जाएं। और Happy Thoughts जब कहते हैं वो इंडिकेशन है कि आप चाहते हो सत्य आपके जीवन में उतरे। अगर किसी इंसान की आंख तीव्र हो जाए तो वो उस आंख से क्या कर सकता है। बॉम्बे में जौहरी बाजार जहां हीरे खरीदे जाते हैं, वहां पर लोग हीरे खरीदते हैं और उसकी जांच करवाते हैं फुटपाथ पर बैठे हुए कुछ लोगों से। उनके पास कोई दुकान नहीं है, उनके पास कोई हथियार नहीं है, वे सिर्फ देखकर उनको बताते हैं कि जिस दाम में तुम सौदा करने जा रहे हो वो सही है या गलत है, और लोग उनको उसकी कमीशन देते हैं सही दाम बताने की। ये लोग फुटपाथ पर बैठकर कमा रहे हैं, यानी इनकी आंख को मिली है वो परख जो एक साधारण इंसान नहीं जानता। उसी तरह कोई अपने कान को तीव्र करता है, संगीत का माहिर बनता है। एक इंद्री भी अगर जागृत की जाए तो उसकी वजह से आपके जीवन में कभी किसी चीज की कमी नहीं होगी, कभी पैसे की कमी नहीं होगी। सिर्फ एक इंद्री। आप जानते हो जो अंधे होते हैं, जब आंख बंद हो जाती है तो उनके कान तीव्र हो जाते हैं, वो ऐसी आवाजें सुन पाते हैं जो बाकी लोग नहीं सुन पाते। तो ये जो शक्ति बढ़ गई वो नहीं थी, क्या ऐसा था या थी मगर इस्तेमाल नहीं हो रही थी? शक्ति थी, इस्तेमाल नहीं हो रही थी। तो ये एक एक इंद्री करके हम जाएंगे। वैसे नाक एक इंद्री है, जुबान एक इंद्री है, त्वचा एक इंद्री है जिससे हम स्पर्श करते हैं। इन पांचों इंद्रियों के बाद आता है मन। इस मन के कुछ लोग पावर्स बढ़ाते हैं, और आप जानते हो यदि मन के पावर्स बढ़ाए जाए तो चमत्कार हो सकता है जीवन में। यहाँ बैठकर आप किसी और जगह पर होने वाली घटनाएं देख सकते हो, किसी टीवी की जरूरत नहीं पड़ती है, किसी के विचार पढ़ना आपके लिए आसान हो सकता है मन की एकाग्र शक्ति के द्वारा।
यह है मन की शक्तियाँ। भूत जानना, भविष्य जानना, यह है मन की शक्तियाँ। फिर एक और चीज बचती है उसके बाद, यदि कोई चाहे कि मन के पीछे जो चीज है वो प्रकट हो जाए तो क्या मिल सकता है? तो मिलता है महा आनंद। इंसान अपने आप से पूछे, मैं क्या चाहता हूँ जीवन में? किसी इंद्री की शक्ति बढ़ाना, बुद्धि की शक्ति बढ़ाना, मन की शक्तियों को बढ़ाना, या इनके परे जो सत्य की शक्ति है जिसको मन ने ढक दिया है। काले बादल सूरज को ढक देते हैं तो कोई ये नहीं कहेगा कि सूरज नहीं है। आप कहेंगे मैं अंदर जाता हूँ मुझे कुछ नहीं मिलता, इसका अर्थ ये नहीं कि कुछ नहीं है, सिर्फ मन ने ढक दिया है। तो हमें समझना है, अगर मन के पीछे है महा आनंद तो महा आनंद कैसे प्रकट हो? दो ही काम करने हैं उसके लिए, महाआनंद प्राप्त करने के लिए दो ही काम। एक, सत्संग। सत्संग जीवन में बढ़े। अब सत्संग का अर्थ भी समझ लो। सत्य का संग यानी सत्य के साथ रहना, क्योंकि सत्य के साथ रहोगे तो उसका रंग आपको लगने ही वाला है। सत्य जिनको मिला है उनके संग रहना, या जो सत्य की रास्ते पर, सत्य के रास्ते पर चलने वाले उनके संग रहना, तो असर होगा। एक बूढ़ा इंसान था जिसने एक तोता खरीदा, अकेला था, तो लोग ऐसा करते हैं ना, कोई कुत्ता खरीद लेता है, कोई बिल्ली खरीद लेता है, पाल लेता है, तो उसने एक तोता पाल लिया। मगर तोता बुरा निकला, कहीं गलत संगत में था तो गालियाँ ही गालियाँ बकता है। बूढ़े को देखा सुबह नहीं कि कहता है बुड्ढा आ गया, क्रोधी बुड्ढा, बुड्ढा मरता क्यों नहीं? फिर कभी बुड्ढा सठिया गया है, बुड्ढा मरता क्यों नहीं? ऐसे कुछ गालियाँ देते रहता। उसको बुरा लगा, इसको हम फेंक देंगे, उड़ा देंगे। या फिर एक कोशिश करते सुधारने की। उनका जो फैमिली पंडित था उनके पास गया, जैसे फैमिली डॉक्टर होता है तो एक फैमिली पंडित भी होता है, उससे राय मांगी। उसने कहा मेरे पास भी तोता है, ऐसा करो कुछ दिन मेरे तोते के बाजू में उसको रख दो, मेरा तोता तो बहुत अच्छी अच्छी बातें बोलता है। फिर उस तोते को लाकर रख दिया गया। हफ्ते भर के बाद लेकर जाओ। बुड्ढा एक हफ्ते के बाद उस पंडित के पास गया। उसे देखते ही, बुड्ढे को देखते ही जो पंडित का तोता था उसने कहा बुड्ढा फिर से आ गया, मरता क्यों नहीं? बुड्ढा जब देखकर आया था तो बड़े श्लोक पढ़ रहा था, पहली बार जब गया था, अरे अभी क्या हुआ, देखते ही कहता बुड्ढा मरता क्यों नहीं? मगर उसका जो तोता था उसने कहा तथास्तु।
बुढ़ा कब मरेगा? ये कहता तथास्तु। बुढ़ा मरता क्यों नहीं तथास्तु? तो वो इल्तिजा कर रहा है, बुढ़ा मर जाए, ये तथास्तु कह रहा है, ये तो क्या हो गया, किसको किसका रंग लग गया? यानी रंग लगता है, इससे ये समझ में आया। सिर्फ ध्यान रखा जाए कि हमें तोतों के संग नहीं रहना है, क्योंकि तोते कोई ज्ञान जानते नहीं है, सिर्फ बोलने के लिए बोलते। ऐसे बहुत सारे तोते मिल जाएंगे, ज्ञान की बातें बहुत होती है, अनुभव वाली कोई चीज नहीं है। तो सत्य का संग हो, सत्संग का पहला अर्थ। दूसरा अर्थ क्या है? सत्संग यानी समझ संग। समझ संग, अंत में जो समझ प्राप्त होती है हर पाथ पर चलने के साथ, हर मार्ग पर, वही समझ हमें प्राप्त हो जाए। सिर्फ समझना है, अंत में पता चलेगा सिर्फ समझ काफी थी, सिर्फ समझना था। कोई लड़का हो और लड़की का रोल कर रहा हो स्टेज पर, और फिर रोल करते करते एक दिन ऐसा हो जाए कि वो भूल ही जाए कि वो लड़का था। अब स्टेज से उतर के भी लड़कियों की तरह ही बातें करे। कोई इसको बोले अरे तू लड़की नहीं तू लड़का है, और वो कहे हाँ मैं जानती हूं। वो कहे मैं जानती हूं। अरे तू अभी भी वही समझ रहा है, तू समझ रहा नहीं है कि मैं जिससे बात कर रहा हूं वो लड़का है एक्चुअली। फिर वो कहेगा हाँ मैं समझने का प्रयास करूंगी, मैं समझने का प्रयास करूंगी। यानी वो बात उसे समझ में नहीं आ रही, मगर जिस दिन समझ में आ जाएगी तो वो, वो क्या कहेगा? किस तप से, किस जप से मिला, किस तंत्र से, किस मंत्र से मिला, अपने आप को जान लिया तो किस मार्ग से जाना। अंत में कहेगा अंत में मिली एक समझ। जब तक वो समझ नहीं मिली थी तब तक कुछ और मानकर ही जी रहे थे, तब तक जो नाम दिए गए हैं उनको ही मैं मानकर जीते रहे, जो पोस्ट दी गई वही मैं हूं वो मानकर जीते रहे। किसी ने कह दिया तुम डॉक्टर हो तो डॉक्टर मानकर ही जिए, तुम ब्रिगेडियर हो, तुम कर्नल हो, वही सब लेबल, तुम हिंदू हो, तुम मुसलमान हो, तुम भाई हो, तुम बहन हो, तुम स्त्री हो, तुम पुरुष हो। मगर समझ मिली तो जो मैं हूं वो बनकर जीऊं, वही बनकर। तो मिली क्या? समझ। शायद कुछ लोगों को जल्दी समझ में आता है, कुछ लोगों को देरी से समझ में आता है, मगर समझ में आता है यदि सत्संग होता रहे, श्रवण होता रहे, सत्य का श्रवण होता रहे तो समझ संग सत्संग। तीन बुद्धू लड़के थे, किसी दुकान पर गए हैं और दुकानदार से पहले लड़के ने मांगा चवन्नी के मीठे चने दो।
अब जो मीठे चने थे दुकानदार ने ऊपर रखे हुए थे, तो उसने एक सीढ़ी भी रखी हुई थी, तो वो सीढ़ी पर चढ़ा, ऊपर से वो बर्तन निकाला जिसमें मीठे चने थे, उसमें से चवन्नी के मीठे चने दे दिए पहले लड़के को, और फिर वो बर्तन ऊपर रख दिया। फिर दूसरे लड़के से पूछा तुम्हें क्या चाहिए? उसने कहा मुझे भी चवन्नी के मीठे चने चाहिए। दुकानदार को भी गुस्सा आया कि अरे पहले तो लाया था नीचे, तभी बोलना होता, अरे क्या करे, लड़का है, ठीक है। फिर वो गया ऊपर से लेकर आया, उसको चवन्नी के मीठे चने दे दिए। और तो तीसरे से पहले ही पूछ लिया तुम्हें भी तो चवन्नी के मीठे चने नहीं चाहिए ना? उसने कहा नहीं। उसने वापस रख दिया बर्तन। वो नीचे आया और पूछा तुम्हें क्या चाहिए? मुझे अठन्नी के मीठे चने चाहिए। मुझे अठन्नी के मीठे चने चाहिए। सो समझी नहीं बात, दुकानदार क्या बताना चाहता है, बात पकड़ में नहीं आई, मगर सिर्फ समझना है आप कौन हो। हकीकत में शरीर को मैं मानकर बैठे हैं, मगर क्या वाकई हम शरीर है या कुछ अलग बात है? जो अनुभव सतत चल रहा है हमें पकड़ में क्यों नहीं आता? क्या है बाधा? महा आनंद मिलने में क्या है बाधा? महा आनंद जब मुझे आनंद मिलता है मेरी वजह से। आपको ऐसे कितने लोग मिले हैं या मिलते हैं जो आपको कहते हैं मैं खुश हूं मेरी वजह से खुश हूं, मैं हूं इसलिए खुश हूं, और कोई कारण नहीं है। बर्थडे है, प्रोग्राम है, पार्टी है, पिकनिक है, इसलिए खुश नहीं हूं। मुझे मेरे होने का एहसास है, मैं हूं इसलिए खुश हूं। मेरा होना ही काफी है खुश होने के लिए, और किसी बात की जरूरत नहीं है। ऐसे लोग नहीं मिलते ना हमें, क्योंकि वो मन जो है विचारों वाला, वो बाधा है बीच में, उसको हम समझने का प्रयास कर रहे हैं इस समझ के द्वारा। सत्संग है मेरा मेरे साथ संग, तीसरा अर्थ है मेरा मेरे साथ संग। दिन भर में जो आप कामकाज कर रहे हो, क्या अपने बारे में पूछताछ करते हो? अगर कोई व्यक्ति हर घंटे में अपने आप से पूछताछ करे, हर घंटे में एक बार, इस वक्त कैसी अवस्था है, इस वक्त मैं गुस्से में हूं, कभी ऐसा आपको पता चलेगा, किसी घंटे में पता चलेगा कि बोर हो रहा हूं। बोर होता हूं तो क्या करता हूं, कभी देखेंगे टीवी ऑन कर रहे, कभी म्यूजिक सुन रहे, कभी अखबार पढ़ रहे, कभी दोस्त के पास जा रहे हैं, सिनेमा हॉल में जाएंगे, किसी से झगड़ा करेंगे, चाय सिगरेट पीने चले जाएंगे।
तो बोर होता हूं, क्या करता हूं, ये सब चीजें करता हूं। रेस कोर्स में घोड़ा दौड़ रहा है, मेरा फर्स्ट आ रहा है, तो क्या एक्साइटमेंट है। क्रिकेट मैच अंतिम पड़ाव पर है तो क्या एक्साइटमेंट है। तो लोग उत्तेजना वाले आनंदों में है, बोर्डम से बचने के लिए। मगर जैसे वो खत्म हुआ, फिर एक दो दिन के बाद नीचे, फिर बोर्डम। ये जिंदगी भर बोर्डम और उत्तेजना दोनों का चलती रहता है। और फार्मूला आनंद। तो आपको ये नहीं कहा गया कि ये मत करो, आपको कहा गया कि ये जो दो आनंद है इनमें जागृत हो जाओ, इनके गुलाम मत बनो। टीवी देखो, पार्टी में जाओ, जो भी चीजें हैं वो करो, मगर जब गुलाम बन जाते हो तो इन्हीं के पीछे दौड़ते हो, नहीं होती तो कल्पनाएं करते हैं। गुलाम मत बनना। तो किसी घंटे में देखोगे बोर हो रहे, किसी घंटे में देखोगे कंफ्यूज है, किसी को देखोगे डिप्रेस हो, व्याकुल हो, निराश। कभी देखोगे कि अहंकार बड़ा स्ट्रांग है, किसी का काम किया, किसी का काम नहीं किया, क्यों? ये तारीफ करता है, इसका काम किया, ये काम में रुकावट डालता है, इसके काम में टांग अड़ाई, अहंकार को चोट पहुंचाता है। कभी देखो डरे हुए हो, किसी घंटे में देखोगे डर है भविष्य में होने वाली घटना का। कभी देखोगे हेट्रेड है, नफरत। जब नफरत होती है तो क्या करता है पर्सन, किस तरह का आनंद चाहता है, फिर सामने वाले पर व्यंग करता है, चढ़ाता है। लोग चढ़ाकर आनंद लेते हैं ना, किसी को क्रिटिसाइज करेंगे, दो चार लोग मिलेंगे नहीं तो इसकी बुराई उसकी बुराई, वो पागल ऐसा करता है, तुम्हें मालूम है? अरे मुझे नहीं मालूम, जरा बताओ, जरा डिटेल में बताओ। क्यों सुनना भी अच्छा लगता है किसी और की बुराई, करना भी अच्छा लगता है किसी और की बुराई। स्कूल कॉलेजेस के बच्चों को तो सबसे बड़ा रोग है ये हेट्रेड, जेलसी। क्या घर आएंगे पढ़ाई करने बैठे नहीं कि याद आएगा, सहेली ने ये कहा था, दोस्त ने ये कहा था, अब कल मिलने दो, कल वो ये कहेगी मैं ये कहूंगी, वो ये कहेगा मैं वो कहूंगा। घंटों वो जो बदला लेने की भावना चल रही है, उसने ऐसा कहा, सबके सामने कहा, अब मैं उसको ये कहूंगा। तो हेट्रेड का कभी देखोगे नफरत का थॉट है, कभी देखोगे कि इन सबसे आगे घृणा है या ग्लानि है। ग्लानि यानी कि अपराध बोध, कोई घटना कोई मिस्टेक हो गई तो बार बार विचार आ रहा है, ऐसी गलती क्यों हुई, ऐसी गलती क्यों हुई। और कभी देखोगे आनंद में है और कभी देखोगे महाआनंद में है। तो ये अलग-अलग अवस्थाएं दिन में हर घंटे में चेक करना। एक घंटा हुआ नहीं तो बोलना अभी कैसी अवस्था है, तो याद नहीं आए तो एबीसीडी से याद रखना। ए फॉर एंगर यानी गुस्सा, बी फॉर बोर्डम बोरियत, सी फॉर कंफ्यूजन कंफ्यूज होना, डी फॉर डिप्रेशन यानी निराश होना, ई फॉर ईगो यानी अहंकार, एफ फॉर फियर यानी कि डर, जी फॉर गिल्ट यानी ग्लानि, एच फॉर हेट्रेड यानी कि नफरत, आई फॉर इलविल द्वेष, जे फॉर जेलसी K for kind, kindness, kindness यानी कि क्या? दया। कभी देखोगे कि सेवा का आनंद ले रहा है। और एल फॉर लेजीनेस, कभी सुस्त है। और एम फॉर महाआनंद। तो इस तरह भी याद रहेगा आपको। खैर ये था, अगर ये दिन भर चलता रहे तो क्या होगा? दिन भर सत्संग चल रहा है, दिन भर सत्संग चल रहा है, सत्संग से बाहर ही नहीं आए। ये मत सोच के बैठना कि इधर आए हैं एक घंटा ही सत्संग में थे। अगर अपनी इंक्वायरी कर रहे हो, अपनी पूछताछ, मैं दुखी हूं तो कौन दुखी है? व्याकुल मैं हूं बोलता हूं, मन व्याकुल, तो मन व्याकुल है या मैं व्याकुल हूं? थोड़ी पूछताछ करना, तो फिर रहस्य समझ में आते जाएंगे अपने बारे में, मैं कौन हूं। ये पूछताछ करते रहो, यानी सत्संग चल रहा है, दिन भर सत्संग चलता रहे। तो आपको क्या करना है? सत्संग में रहें। दूसरा काम, मन संग से दूर हो। एक है सत्संग, एक है मन संग। सत्य का संग, मन का संग। मन का संग क्या है, इसका अर्थ समझ लें। मन क्या है ये समझें। एक भारत जो आजाद हो गया, एक और भारत है जो आजाद नहीं हुआ है। वो कौन सा भारत है? ये भारत। इसका नक्शा सही है ना? ये भारत का नक्शा है ना, यानी इंसान का शरीर। एक ये भारत है जो अभी आजाद नहीं हुआ, क्योंकि इसके अंदर अंग्रेज बैठा है। इससे अभी अंग्रेज गया नहीं है, अंग्रेज अभी तक बैठा है। कौन है वो अंग्रेज? कॉन्ट्रास्ट मन, तोलू मन। इस अंग्रेज को हटाना है जो हमेशा तुलना ही करते रहता है, इसमें और उसमें, ये अच्छा कि ये अच्छा, good good, very good very good, bad bad, very bad very bad, ऐसा अच्छा हुआ बहुत बुरा हुआ, ऐसा क्यों हुआ मेरे जीवन में, ऐसा हुआ बहुत अच्छा हुआ, अरे बढ़िया हुआ। चल ही रहा है उसका सोचना। अभी भी आप सुन रहे हो तो देखोगे बोल ही रहा है अंदर, चुप तो होता ही नहीं, चुप होना वो जानता ही नहीं, बोलती रहे, तुलना चलेगी दो में, ये कि ये। इसको बाहर करना है, इस मन को बाहर करना है। जैसे अंग्रेजों को भगाया गया, 200 साल राज्य किया, और ये अंग्रेज ने कितने साल राज्य किया है? अपनी उम्र से 3 साल कट करो, अपनी उम्र से 3 साल निकाल दो, उतने साल से वो राज्य कर रहा है। अगर आपकी उम्र 20 साल है, 17 साल से वो राज्य कर रहा है। क्योंकि जब 3 साल के थे, बच्चे थे तब नहीं आया था वो, तब बड़े आनंद में थे, महाआनंद में थे आप, आप सब आजाद थे। अंग्रेज बाद में आए और आए तो बैठ ही गए, जाने का नाम ही नहीं ले रहे, पता नहीं कब निकलेंगे इस भारत से। फिर से कोई चाहिए कि इस देश को कैसे आजाद किया जाए, ये मुख्य है। तो बताया इसको बाहर करना है जो दो में तुलना करता है। एक इंसान रास्ते से जा रहा था तो एक बोर्ड पड़ा, मन बाहर तो बोर्ड ही बोर्ड पड़ते रहता है ना, मन अंदर मंदर, मन बाहर बंदर, तो, तो उछल कूद ही चलते रहती है उसकी।
तो बोर्ड पड़ा, एक बार आजमाओ, होटल के बाहर है तो अरे कोई अच्छी होटल है, एक बार आजमाएँगे। अंदर गया, अंदर गया तो दो दरवाजे थे, एक के ऊपर लिखा था नाश्ता और एक पर लिखा था लंच। तो उसने सोचा लंच करते हैं, दो में से डिसीजन लेना है ना, ये अच्छा कि ये अच्छा, तो लंच वाले रूम में घुस गया। फिर सामने दो है, शाकाहारी मांसाहारी, तो सोचा चलो मांसाहारी खाते आज, एक बार आजमा बोला है तो मांसाहारी आजमाते हैं। फिर अंदर गया उसमें तो फिर एसी और नॉन एसी, फिर दो दरवाजे, तो सोचा कि चलो मांसाहारी खाएँगे और एसी में बैठकर खाएँगे। फिर उसके अंदर गया तो फिर दो दरवाजे, उधारी की रोकड़ा, तो सोचा कि उधारी खाते हैं, एसी में खाते हैं, नॉनवेज खाते हैं, लंच खाते हैं, उधारी खाते हैं। उसमें गया, उसमें गया होटल के दूसरी तरफ दूसरे रोड पर पहुँच गया, उसको बाहर कर दिया गया, भागो। ऐसी तुलना करता है, पूरा लंच खाएगा, एसी में बैठ के खाएगा, मांसाहारी खाएगा और उधारी खाएगा, भागो। इसको बाहर से बाहर कर दिया जाए। बाहर का मन है एक अंतर्मन है, बाहर के मन को बाहर से ही बाहर कर दिया जाए। तो ये मन को समझें। देखो मन को बहुत सारे नाम दिए गए हैं, बहुत सारे नाम। अंग्रेज एक नया नाम आज आ गया है ना, बहुत सारे नाम, मगर नाम दिए गए समझाने के हिसाब से। इतने मन है नहीं, इतने मन नहीं है समझाने के लिए। तो मुख्य विभाजन क्या है? दो। एक है चेतन मन यानी बाहर मन, बाहर वाला, और एक है अंतर्मन, अंतर्मन, और एक बाहर का और एक अंदर का। बाहर का जो मन है उसको दो में विभाजित किया है, एक तोलू मन यानी कॉन्ट्रास्ट माइंड, और दूसरा है सहज मन। सहज मन कब काम करता है? जब आप खाना बना रहे हो, जब आप ऑफिस में काम कर रहे हो, घंटों बीत गए किसी काम में, दो घंटे तीन घंटे, और आपको पता ही नहीं चला समय का, तब कौन सा मन काम कर रहा है? सहज मन। और सहज मन काम कर रहा तो बीच बीच में आता है तोलू मन। अरे मेहमानों को पसंद नहीं आया खाना तो ये आया तोलू मन बीच में। तोलू मन आके पूरे काम को बिगाड़ता है, वरना इंसान बड़ा खुश है, सहज मन से क्रियाएँ हो रही है, काम होते जा रहे हैं, मगर ये तोलू मन आया नहीं तो समय कटता ही नहीं, लगता है समय लंबा हो गया। मगर तोलू मन नहीं है तो समय का पता ही नहीं चलता। तो तोलू मन और सहज मन, सहज मन ज्यादा से ज्यादा काम करे, तोलू मन गिरते जाए। तुलना करने वाला मन, तोलने वाला मन, तोड़ने वाला मन, दो में तोड़ने वाला मन, ये गिर जाए और सहज मन ज्यादा से ज्यादा काम करे। ये था बाहर के मन के बारे में। फिर आता है अंतर मन की बातें। अंतर मन में तीन है। एक अचेतन मन, बाहर का है चेतन कॉन्शियस, अंदर का है अचेतन, दूसरा है अर्धचेतन, अर्धचेतन सबकॉन्शियस, अर्ध चेतन मन। अर्ध चेतन मन क्या करता है? रात में आप सोए हुए हो तो भी वो जाग रहा है। आपको ठंडी पड़ी, आपने कंबल पहन लिया, मच्छर काटा आपने हटा दिया, आपको पता भी नहीं सुबह कितनी बार आपने मच्छरों को हटाया, कितनी करवटें बदली, आपको पता ही नहीं। कौन काम कर रहा है उस वक्त भी कोई ख्याल रख रहा है उस बॉडी का, इस शरीर का ख्याल रख रहा है। अगर आपने पानी पीकर आप नहीं सोए तो रात में आपको सपना दिखाएगा कि आप पानी पी रहे हो, किसी सपने में देख लोगे, ताकि नींद खराब ना हो, वरना बार बार नींद खराब होती रहे तो सुबह में कैसे उठेंगे बीमार होकर। तो अर्ध चेतन मन ख्याल रखता है शरीर का, इसको सहूलियत मिले, आसानी मिले। और फिर तीसरा मन है ब्रह्मन। ब्रह्मन, अब ये ब्राह्मण क्या है? हम तो सुनते हैं, एक ब्राह्मण होता है, एक शूद्र होता है, एक वैश्य होता है, एक क्षत्रिय होता है, मगर क्या आप तो बोल रहे अंदर की बात, ब्राह्मण यानी जो ब्रह्मा में लगा हुआ है, ब्रह्मा जिसने ये पूरा विश्व बनाया, तो उसको कहा गया ब्राह्मण, ब्रह्म में लगा हुआ है ऐसा मन, या दूसरा नाम है अति चेतन मन, सुपर कॉन्शियस माइंड। तो ब्राह्मण माने क्या? हम तो यही सोचते हैं कि शरीर ब्राह्मण होता है। एक हमारा पंडित जी है, एक बैठे हैं मंदिर में, तो ये ब्राह्मण है। ब्राह्मण शरीर से लोग होते हैं, मगर असली मन से ब्राह्मण है या नहीं? शरीर से तो पर्सन राम राम जप रहा है, मगर अंदर मन में क्या चल रहा है? मन ब्राह्मण है क्या? मन में अगर व्यापार चल रहा है, आज कितना चढ़ावा आया, आज चढ़ावा आया, कम आया, ज्यादा आया, तो क्या है? मन तो है वैश्य यानी व्यापारी, मन है व्यापारी, शरीर है ब्राह्मण। एक ही जगह पर दो चीजें, ब्राह्मण बाहर है, अंदर से व्यापारी यानी वैश्य। कोई ऐसा भी शरीर हो सकता है बाहर से व्यापारी, दुकान पे बैठा हो मगर मन है ब्राह्मण, ऐसा शरीर हो सकता है। बाहर से नेता हो, अंदर से ब्राह्मण हो, बाहर से व्यापारी हो, अंदर से मन ब्राह्मण हो। गुरु नानक की कहानी आपने सुनी होगी। पिताजी ने किसी दुकान पर लगाया कि चलो इधर काम करो, काम पे लग गया। अब किसी को तोल कर दे रहा है, तोल कर दे रहा है, तो एक दो देते जा रहा है, कितना देना है, कुछ बीस किलो देना है, तो एक किलो तोल के दे दिया, दूसरा किलो तोल के दे दिया, तो गिनते जा रहा तीन चार पांच बारह तेरह, तेरह के बाद तो खाली तेरह ही तेरह बोल रहा है, हर बार तेरह तेरह, हर बार कह रहा तेरह, ये भी तेरह, ये भी तेरह, ये भी तेरह, कुछ नहीं मेरा। तो उसको दूसरे दिन ही निकाल दिया दुकान से। तो शरीर व्यापारी का काम कर रहा था, मगर मन था ब्राह्मण, ब्रह्म में लगा हुआ, यानी उस ईश्वर में लगा हुआ, उस महा आनंद में लगा हुआ। तो बाहर से कोई व्यापारी हो, अंदर से ब्राह्मण हो, हो सकता है। शरीर पर ही नहीं जाना है, क्योंकि लोग शरीर पर ही उलझ गए ना। बाहर से दूध चढ़ा रहा है वो, मगर मन कहीं और पर है। तो कैसी क्रिया हो गई, कैसी पूजा हो गई? क्या वो सही पूजा मानी जाए?
तो मन ब्राह्मण बनना चाहिए। तो जो तीसरा मन कहा गया अंतर मन के अंदर ब्राह्मण बनना है, और सभी लोग ब्राह्मण बन के पैदा होते हैं। ऐसा मत सोचना कि इस घर में पैदा हुआ तो ब्राह्मण, इस घर में पैदा हुआ तो शूद्र। कोई शूद्र हो, झाड़ू कचरा साफ कर रहा हो, मगर अंदर है उसका ब्राह्मण, यानी कचरा साफ करते वक्त वो सोचे कि लोगों को उसका लाभ होगा, लोगों का स्वास्थ्य अच्छा होगा। तो ब्राह्मण है मन, बाहर से शूद्र का काम, अंदर से ब्राह्मण। तो हमें अंदर से ब्राह्मण बनना है। हर बच्चा ब्राह्मण होके पैदा होता है, यानी आप भी ब्राह्मण हो, ब्राह्मण बन के ही पैदा हुए, मगर बहुत लोग, कम लोग हैं जो ब्राह्मण होकर मरते हैं। मरते वक्त लोग या तो शूद्र होते हैं, या तो वैश्य होते हैं, या क्षत्रिय होते हैं। मरते वक्त किसी को मारते मारते मरते हैं, क्षत्रिय होते हैं। शूद्र होकर मरते हैं, पैसे में अटका हुआ है पूरा ध्यान, वैश्य होकर मरते हैं। ब्राह्मण होकर नहीं, ब्राह्मण होकर जो मरे यानी उस अनुभव में रहते हुए मरे, जो मैं हूँ उसमें रहते हुए इस शरीर को छोड़ा जाए, वो ब्राह्मण। तो ब्राह्मण बन के तो हर एक पैदा हुआ। ब्राह्मण बन के मरेगा तब जब इस यात्रा में, इस जीवन में ब्राह्मण बनने की कोशिश होगी। आज तो ब्राह्मण कहा तो ये ये कपड़े पहनने वाला, ये ये घर में पैदा हुआ, पिताजी ब्राह्मण है इसलिए बेटे को लेबल लग गया ऐसे ही पैदा होते ही। पिताजी हिंदू है तो बच्चे को पैदा होते ही लेबल लग गया, तुम भी हिंदू। हिंदू बनने के लिए क्या किया? कुछ नहीं किया। ब्राह्मण बनने के लिए क्या किया? कुछ नहीं किया। फ्री में, कोई वैल्यू नहीं है। तो समझे हम, तो ये मनों के बारे में आपको बताया। ये जो पाँच नाम दिए, तो पाँच मत समझ लेना कि पाँच मन हो गए कोई, तो बड़ा कंफ्यूजन हो जाए, पता नहीं हमारे अंदर क्या क्या है। एक ही मन है, समझाने के लिए उसकी क्वालिटी बदलती रहती है, क्योंकि बहुत उछल कूद है उसकी। कभी कभी अच्छे अच्छे लोग भी बुरे काम कर लेते, बुरे लोग भी अच्छे काम कर लेते, देखते हो कभी कौन सा पक्ष जागता है, कभी कौन सा पक्ष जागता है। मन एक ही है, मगर समझाने के लिए उसको अलग-अलग नाम दे दिए गए हैं। और फिर इस मन से ब्राह्मण बने और हृदय पर स्थापित हो जाए, हृदय पर, हार्ट, क्योंकि अभी हम जी रहे हेड में। मन हमेशा हेड में रहना चाहता है, कलाबाजियाँ खाना चाहता है। अब वो हेड में ब्राह्मण बन गया तो हार्ट में आ गया। हार्ट में अभी क्यों नहीं जा रहा है? क्योंकि हार्ट में, हृदय में है गांठ, जिसको कहा गया है हृदय ग्रंथि। हृदय ग्रंथि यानी कि हृदय की गांठ। ये गांठ खुल जाए। ये गांठ तीन चीजों से बनी है। क्या है ये तीन चीजें? एक है कल्पना, दूसरी है कामना, तीसरी है क्रिया। ये तीन चीजों से ये ग्रंथि बनती है। तो उसको समझे, कल्पना यानी कि क्या? एक काल्पनिक मान्यता कोई पर्सन रखता है, एक काल्पनिक मान्यता। समझो कि आपने अंधेरे में देखी रस्सी, आपने कल्पना की ये तो सांप है, ये कल्पना हो गई कि ये सांप है। अब आपको याद है आज नागपंचमी है, दूध पिलाना चाहिए, दूध पिलाना चाहिए। यानी दूसरी बात आई कामना, एक कामना जगी। पहले क्या हुआ, काल्पनिक मान्यता बनी अज्ञान की वजह से, अज्ञान की वजह से ही बनती ना। किसी ने कह दिया और हम मान के चल रहे, तेरह नंबर बुरा होता है, तेरह तारीख तेरह नंबर, तो ऐसे कई लोग हैं जो तेरह नंबर से बहुत घबराते हैं, बहुत डरे हुए। तो ये क्या है, काल्पनिक मान्यता। दिन में कहानियां नहीं बतानी चाहिए। सुनिए क्या मान्यता ऐसी, कितने लोगों ने सुनी, हाथ ऊपर करे। हाँ देखो कुछ लोग हैं जिन्होंने ये मान्यता सुनी है, यस, कि दिन में कहानी नहीं बतानी चाहिए। मगर हम यहां तो सुबह से रात तक बताते रहते हैं, कहानी नहीं बताते हैं। तो ये क्या है, काल्पनिक मान्यता है, नहीं सचमुच होता नहीं ऐसा। अरे इस दिन खट्टा खाया, इस दिन बाल कटवाया, इस दिन नाखून काटे, इस दिन ये खाया, उस दिन वो खाया, तो ये भगवान वो भगवान नाराज होने वाला है। क्या सचमुच नाराज होता है? या है ये काल्पनिक मान्यता? किसी ने हमको परोस कर दे दी, हमने ले ली, परोस कर दे रहा है तो ले लेना चाहिए। सेल्फ सर्विस होता तो जाना पड़ता, उधर से लेना पड़ता, मतलब बनी बनाई मिल गई, ले ली। ऐसे झाड़ू मत रखो, ऐसे रखोगे तो अपशकुन होगा। हाथ में खुजली हो रही ये होगा, आंख में हो रही तो ये होगा, आंख नहीं भड़कनी चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, वो होना चाहिए। आप यही लेकर घूम रहे लोग अज्ञान की वजह से क्या बनी काल्पनिक मान्यता। सांप, सांप को दूध पिलाना चाहिए। आप जानते हो सांप दूध नहीं पीता, मगर लोग पिला रहे हैं। सांप पीता नहीं है, सांप का वो खाना नहीं है, मगर अभी जो मान्यता चलते आ रही है तो लोग चलाते आ रहे हैं। और जो लोग जानते हैं ये बात, मगर लोगों के इस अंधश्रद्धा का फायदा लेते हैं, उनको तो लेना ही है। तो अब एक इच्छा जगी, दूध चाहिए। अब दूध चाहिए तो कुछ लाना पड़ेगा, खर्च करना पड़ेगा, पैसे देने पड़ेंगे। तो उस कामना की वजह से कर्म यानी क्रिया होगी, यानी इंसान कुछ करेगा। ये तीन चीजें। तो जो उसने किया, क्या वाकई करने की जरूरत थी? आपसे पूछा जाए तो आप कहेंगे कुछ जरूरत नहीं थी, क्योंकि सांप ही नहीं था, दूध पिलाने की जरूरत ही नहीं थी। तो ये जो क्रिया हो गई अननेसेसरी, जरूरत नहीं थी। तो हमारे जीवन में भी ऐसी कितनी क्रियाएं हो रही है, हम जो जीवन में कर रहे कितना कुछ कर रहे जिनकी जरूरत नहीं है, सिर्फ डर की वजह से, असुरक्षा की वजह से, अरे कहीं ऐसा ना हो, कहीं वैसा ना हो। जो गलत ज्ञान मिला है या अज्ञान जो है, इसकी वजह से हम बहुत कुछ कर रहे हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं, जरूरत नहीं है। ये तीन चीजों से बनी है हृदय ग्रंथि, गांठ। ये खुल जाए, कैसे खुलेगी? सिर्फ ज्ञान प्रकट हो। ये तो रस्सी है, सांप अभी नागपंचमी हो या ना हो, दूध लाने की कोई जरूरत नहीं है, है ना।
तो कितनी सारी डिजायर्स, इच्छाएं जो हम अज्ञान की वजह से पाल रहे, वो खत्म हो गई। बच्चे थे जब हम तो कुछ अलग कल्पना कर रहे थे, मैं बड़ा होकर ये बनूंगा, वो। आज आप वो ऐसा नहीं सोचते, क्योंकि जैसे ज्ञान आया, अरे वो तो मैं अज्ञान की वजह से बोलता था कि मैं ये बनूंगा वो बनूंगा, अब नहीं सोचता। तो अज्ञान दूर हो जाए, हृदय की गांठ खुल जाए, हृदय पर स्थापित हो जाए। ब्राह्मण बन के हमें हृदय पर स्थापित होना है, हेड को छोड़ना है। और यही तरीका है। यहां पर आप आए हो तो क्या होने वाला है, यहां आपको फिर से बच्चा बनाया जाता है। फिर से बच्चा बनना है तो आना है, हृदय में स्थापित होना है तो आना है, मान्यताओं से मुक्त होना है अगर तो आपको आना है, सतयुग में स्थापित होना है। हृदय है सतयुग और हेड है कलयुग, तो सतयुग में स्थापित होना है अगर तो यहां आना है। सत्संग का अर्थ सही समझना है, समझ प्राप्त करनी है तो यहां आना है। तो आज के प्रवचन में हमने आनंदित विचारों से शुरुआत की। अगर आनंदित विचार का अर्थ आप समझ जाओगे तो आप आनंदित विचार करोगे और कहोगे। या कई सारे लोग आपको मिलेंगे Happy Thoughts कहते हुए, क्योंकि आनंदित विचारों से यात्रा आगे बढ़े, नेगेटिव विचारों से बढ़े, आनंदित विचारों से फिर निर्विचार अवस्था की ओर, हेड से हार्ट की ओर। और आपको कहा गया कि आंख की शक्ति बढ़ाओ या कान की शक्ति बढ़ाओ या मन और बुद्धि की शक्ति बढ़ाओ, तो ये सब होगा। मगर इससे भी एक उत्तम चीज है जो लक्ष्य है इंसान का, इंसान के जन्म का, उस महा आनंद को प्राप्त करना जो इस मन के पीछे है। सत्संग में आना शुरू हो जाए, जहां समझ मिले कि अंत में आप क्या जानते हो कि आप कौन थे, कौन हो, कौन रहोगे। जो मानकर चले थे वो तो हम थे ही नहीं शुरू से। और फिर दूसरी बात कही गई, मन संग कम हो। ऐसा नहीं आज से बंद हो जाएगा मन संग, मन संग चलता रहेगा, मगर क्या सत्संग बढ़ता जाए, मन संग कम होते जाएगा। दोनों में से कोई भी एक चीज होगी, या तो ये कम होगा या तो ये बढ़ेगा, देखोगे गाड़ी आगे बढ़ेगी। तो मन संग कम हो तो मन क्या है उसके बारे में बताया। यहां आकर सेवा का जो मौका दिया है उसके लिए आपका धन्यवाद। Happy thoughts.
महाआसमानी परम ज्ञान शिविर हर इंसान के जीवन का लक्ष्य हो। मैं कौन हूं? मैं पृथ्वी पर क्यों आया हूं? मोक्ष यानी क्या? कैसे प्राप्त करें मोक्ष? यदि ये सवाल आपके अंदर हैं तो महा आसमानी परम ज्ञान शिविर उसका जवाब है। आगामी महा आसमानी परम ज्ञान शिविर में अपना स्थान आरक्षित करने के लिए संपर्क करें। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए आज ही log in करें www.tejgyan.org।
इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Happy Thoughts Tejgyan और Sirshree Tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।